जन जन की आवाज आप तक पहुचाने के लिए जी एन भारत की टीम रांची के राजभवन के समीप पहुची है जहाँ पर पंचायत सचिव अभियार्थियों की धन्ना 42 दिन से जारी है कल रांची के पहाड़ी मंदर में मुख्य मंत्री पहुचे थे जहां पर ये लोग उनसे मिलने का प्रयास किये थे लेकिन मुख्य मंत्री इनको इग्नोर करके चलते बने तो आएए जानते हैं कि कल इनके साथ क्या हुआ था मुख्य मंत्री इनको क्यूँ इग्नोर किये थे समस्या नहीं है अगर सरकार चाहेगी तो तुरंत इसको रिजल्ट प्रकाशित कर सकती है कोई समस्या नहीं है कि वह निर्भर करता है सरकार के इच्छा सकती पर कि वह कितना यादा है हमारे परती जवाब दे है हमारे परती कितना यादा संदंसिल है हमेशा बोलते हैं सरकार क हम ये हमारे छोटे भाई हैं, हम इनके बड़े भाई हैं, हमारे जारखन के बेटे हैं, भाई हैं, हम इनके गारजन हैं, तो सिर्फ ये बोल देना उचित नहीं है, कि हम अभिभावक हैं के, हम इनके लिए काम कर रहे हैं, कल देखिएगा, कल तीन मार्चना, हमारे हुआ हुआ श्रिंखला करने का में निया क्या थ्यक्यह सब लोगा अपनी ओर आकर्षित करेंगे कि हमारी निकती करा कर ठो है कोन से पुर्ण अपना है वाले हैं कि आप लोग मानफ श्रिंखला वनाटाने वाले हैं इस पर आप क्या कहेंगे? आप काफी दिन से आज धरने पे हैं, फिर भी हमारी मांगे अपका क्या कहना है? अभी तक पूरी नहीं हुई है, सरकार बस आश्वाशन दी है, अभी तक हमें कि हमारी न्युक्ति की जाएगी, की जाएगी, लेकिन हम सरकार से पूछना चाहते हैं कि कब तक की जाएगी, पांच साल उधर वेट की है, बे-ालिस दिन से आज हम धरने पे आ रहे हैं, अपने जहां में न्युक्त करना था, महां न्युक्त कर देते हैं, हम आज काम कर रहे होते, आज हम रोड पे बैठे हुए हैं, हम सारे बच्चे, क्या यह जारखंड का भविश्य यही है, कि वो रोड पे आके बैठे, तो सरकार यहीं नहीं देख रही है, क्या कि आप अपना घर चोड़ के रोड पर बैट रही है धर्मा दे रही है और हम इतना तक बच्चों का दर्द नहीं देखा जाता है उनसे नहीं जेला जाता है जी बिल्कुल सुना है मैं अपनी डेर साल की बच्ची को भी छोड़ के आती हूं घर पे वो दिन भर मेरे बिना कैसे रहती है यह मैं लेकिन फिर भी मैं छोड़के आतों कि शायद इस आंदोलन से न्यूक्ति पूरी हो जाए शायद ये सरकार हमें न्यूक्ति दे दे हमारा प्रमान पतर दे दे जो जायज है हम वही मांग कर रहे हैं हमने सब कुछ क्वालिफाई किया 50% महिलाओं का आरक्षन है ये पहली वेकेंसी ऐसी जिसमें महिलाओं का आरक्षन है और क्या बोलते हैं हम लोग सारे प्रोसेस पूरा करके आये हैं और फिर भी हमें अभी तक न्यूक्ति नहीं किया जा रहा है बस ये सरकार की लापरवाई है इच्छा शक्ति की कमी है जिसके कारण हमें वेकेंसी अभी तक हमारी पूरी नहीं हो पाई है आपका क्या नाम? मेरा नाम सालीनी कुमारी है इतने दिन से आप धर्मा पे बैठी हैं आपका क्या कहना है? बस यही कहना चाहते हैं सरकार को कि अब ये संग्यान वाली भासा बंद करिए और हम लोग की न्युक्ति करिए क्योंकि हम लोग बहुत ज्यादा परिसान है देख सकते कि यहां ना हम लोग को पास उतने पैसे भी नहीं है कि एक टेंट गार सके हम लोग कोई खाने तक कि पैसे नहीं है बहुत दूदूर से आते हैं और यहां पर धढ़ना करते हैं तो सरकार से निवीदन है नर्म निवığınıदन है कि जो आप संग्यान लेते हैं पली जाकर हमनुको कष्ट को देखिए और हम लोग को जल्दी से जल्दी नियुकति करिए क्योंकि बहुत ज्यादा परेसान हो चुके हैं देखिए मेरा नाम संतोष कुमर मतो हुआ परेसानी यही है कि हम लोग 42 दिन से धर्ना में बैठे हुए हैं हम लोग की बात एतना दिन धर्ना में बटने के बावजुद भी ना हम लोग से कोई मिलने आ रहा है ना पूछने आ रहा है हम लोग का नियुकति के लेकर पांट साल हो गया है नियुकति का 2017 का वेकैंसी थी 2005 साल में तो देखी एक नया चुनावी हो जाता है लेकिन हम लोग का जोर्निंग नहीं कराया गया है हम लोग सरकास से यही मांग करते हैं कि हम लोग का नियुक्ति आप आस्वासन जो दे रहे हैं वो आश्वासन ना दे के हम लोग को निक्ति कराईए हम लोग यहां बहुत प्रोलम में हैं हम लोग बहुत दिक्कतों की समना करना पड़ रहा है घर में जबाब देना पड़ रहा है घर जाते हैं तो पुछता है कि आज क्या हुआ क्या नहीं हम लोग तीन साल से जवाब दे तो जरूर एक नाएक दिन हम लोग की बाते को सुनेगी हम लोग सोच लिये हैं कि जब तक हम लोग की नहीं मिलती है तब तक हम लोग का अंदुलन खतम नहीं होगा तो आपने सुना कि ये लोकल मानव श्रिंकला बनाने वाले हैं विधान सवा घिराओ भी करेंगे जीन भारत के लिए रांची से वीडियो जर्नेलिस्त सोनू पांडे के साथ मैं राशिका बजाज अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्स्ट्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले